पाकिस्तान के अंदर गोड़ा आज उन्होंने हमारी सर्षद में खुशने की कोशिश की तो फिर मारा एक बार और मारा पाकिस्तान पर हिंदुस्तान ने हमला किया तो सवाल पूछने लगे ऐसे लोग देश द्रोहियों पर सवाल कब करेंगे पुछता है भारत शर्म होती है मुझे कि हमने अपने सेना को विवश्च कर दिया आज कि प्रेस कांट्रिंस करके कहे नहीं नहीं हमने एस्ट्रेक्स किये विश्वस्त नहीं होता कोई और देश में ऐसा नहीं होता है सिर्व भारत में होता है हमारे राश्य सर्वोपरी, देश सर्वोपरी, सेना सर्वोपरी यह देश को कहना चाहता हूँ कि हम 130 करोड हिंदुस्तानी सेना के साथ है जिसको सेना पर भरोसा नहीं उनके लिए एक ही रास्ता है वो पाकिस्तान चले जाए जो लोग कहते है जो लोग मैं कहूंगा जिनको विश्वास नहीं सेना पर पाकिस्तान चले जाए पुछता है भारत कि भारत में पाकिस्तान से ड्रग्स आता है तो क्या बॉलिवुड के कुछ लोग भारत में पाकिस्तान का व्यापार बढ़ा रहे है और जो लोग कि जो लोग बॉलिवुड की आरवे पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं उन्हें देश द्रोही क्यों न कहा जा आग खीच लेंगे तुम्हारी, भारत में मूट क्या भी, मूट क्या भारत में, इट का जवाब पहाड, इट का जवाब रोकेट, इट का जवाब मिसाइल, इट का जवाब मिसाइल, क्या भारत की नई युद नीती से डर गया और मर गया पाकिस्तान और आज का सबसे एहम औ भारत ये मैं नहीं पूछता है भारत कि वाटसअप चैट में अरनब गोस्वामी कथित तौर पर क्या बात कर रहे हैं 26 फरवरी 2019 को भारतिय वायु सेना पाकिस्तान के बाला कोट में हमला करती है देश को ऐसे बताया जाता है कि गुप्त मिशन था और पहली बार पता चला है हमले के बार जब मिशन पूरा हो जाता है लेकिन अरनब गोस्वामी को ये सूचना तीन दिन पहले से थी जैहिंद और भारत माता कीज़े इंडिया है instruction and we have struck them hard and most importantly we have struck them straight in the face just wanna say that today truly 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 is a day for all of us to come together and celebrate मैं शांज ऐन से कहता हूँ कि हां हम राश्च्चरवादी है मैं राश्च्चमादी हूँ हां मेरे रास्च्चा सर्वादी है इसलिए आज हर हिंदुस्तानी मेरे साथ पूछ रहा है कई सवाल हमने सबूत दिखाया क्या सबूत मांगने वाले पाक प्रेमी अब देश से माफी मांगेंगे पूछता है भारत हिंदुस्तान और मोधी सरकार की बहुत बड़ी जीत हुई है ब्रेकिंग खबर ये है कि मसूद असर गलोबल आतंकी घोशित हो गये है पुलवामा का असली बदला आज पूरा हुआ है पूरे हिंदुस्तान की पूरे हिंदुस्तान का सीना गर्फ से चोड़ा हो गया है अर्नब गुस्वामी 23 फरवरी को ये चैट कर रहे थे इस चैट में अर्नब गुस्वामी कहते हैं कि हाँ एक और बात कुछ बड़ा होने वाला है तब पार्थो दासगुपता पूछते हैं दाउद अर्नब गुस्वामी कहते हैं नई सर पाकिस्तान इस बार कुछ बड़ा होने वाला है पार्फोदास गुपता कहते हैं ऐसे वक्त में उस बड़े आदमी के लिए बिग मैं के लिए अच्छा है तब वो चुनाओ जीत जाएंगे स्ट्राइक या उससे भी कुछ बड़ा अर्णव गोस्वामी कहते हैं समानी स्ट्राइक से भी काफी बड़ा और साथ ही इस बार कश्मीर में भी कुछ बड़ा होगा पाकिस्तान पर स्ट्राइक को लेकर सरकार को विश्वास है कि ऐसा स्ट्राइक होगा जिससे लोगों में जोश आ जाएगा इलेटेड हो जाएंगा अंग्रेजी का वर्ड है बिलकुल यही शब्द इस्तमाल किये गए थे अर्णव कहते हैं इस चैट को देखते हुए आप समझ सकते हैं कि गोदी मीडिया ऐसे ही नहीं बना है यह एक सिस्टम का नाम है जिसका एक संग्रक्षक है सबका मालिक एक है अब आप फ्लेश बैक में 2019 के आम चुनाओं में खुद को ले जाएगे क्या वाकई चुनाओं में जोश पैदा करने के लिए यह सब कुछ हुआ या ऐसा करने से पहले यह भी सोचा गया कि हमला होगा तो जनता में जोश पैदा होगा और चुनाओं में फाइदा होगा और बद दूसरे सवालों को भूल जाएगी जनता और वोड़ देने लग जाएगी बाला कोड के प्रहार से आतन की खौप में है क्या मोदी की जीत से खामोश हो गया विपक्ष पूछता है भारत क्या चुनाओं के बीच ये मोदी सरकार की सबसे बड़ी जीत है पूछता है भारत क्या सेना और सरकार से अब भी सवाल करेगा विपक्ष पूछता है भारत यारनब गुस्वामी उस सिस्टम का नाम है जिसके तहत विपक्ष को खत्म किया जा रहा है 16 जनवरी से ये खबर सोशल मीडिया में वाइरल है ये चिंता से आगे की बात है कि राश्ट्रिय सुरक्षा की गंभीर योजना में टीवी चैनल को शामिल किया गया इस से करोडों लोगों के विबेग पर हमला किया गया और चैनल ने करोडों रुपए से कथी तोर पर कमाने का जुगार किया भारत में बेरोजगारी है करोडों लोगों की नौक्रियां चली गई बिजनिस बरबाद हो गए आम लोगों को 92 से 95 रुपए लीटर पिट्रॉल के देने पढ़ रहे हैं आखिरा अरनब किस भारत माता की जै बोलती है राश्चा सर्वोपरी और जै भारत माता की जै वंदे मातरा वंदे मातरा वंदे मातरा जै जय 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 भारत मताजी बटे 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 क्या जूट पर परदा डालने के लिए भारत मता की जय बोला जाना चाहिए, मेरी माने तो भारत माता की जय तभी बोलें, जब आप प्राता स्नान करें, ध्यान करें, मन में किसी प्रकार का जूट ना हो, कपट ना हो, मन आपका पवित्र हो, क्या अरणव की जगा कोई और पत्रकार होता, और उसके चैट से ऐसी समवेधन शील चुप रहती, सोचिए यह उस देश का हाल है, जो पांच ट्रिलियन एकॉनमी बनने का खाब देखता है, लेकिन अरबो रुपए के विग्यापन देने के लिए उसके पास इस तरह के फर्जी सिस्टम है, या ऐसा सिस्टम है जहां फर्जी वारा आसानी से चलता है, प्राइम टाइम की एंकरिंग करता हूँ, तो यहां मेरे बगल में खड़े रहें, बिल्कुल डर नहीं लगेगा, हाँ यहां कूदने फादने की जगा नहीं है, कम है, दिवार है, टकरा जाएंगे, चोट लग सकती है, ना उचलने कूदने दूंगा मैं, क्योंकि मेरा घर चोटा है, और सामान सारे सस्ते हैं, तूट गए तो, लेकिन यहां मेरे बगल में खड़े रहेंगे, तो सारा डर भाग जाएगा, और मेरे साथ बता सकेंगे कि भारत की अर्थ व्यवस्ता की हालत वाकई, खरा बात मेरी ही सच्छ होगी, बस तब आपके पास अफसोस के अ वकूफ बनाया जा रहा है, सामप्रदाइक बनाया जा रहा है, तो आपने देखा कि भारत माता की जय बोलने वाले अरनग गोस्वामी के चैनल के नंबर वन होने का राज क्या है, यू गेट माई पॉइंट, वाट विल यू डू देर विल बी नो डिमोक्रसी, चेक, कितनी बार कहा है, आज फिर कहता, गोदी मीडिया भारत के लोकतंत्र की हत्या कर रहा है, कर चुका है